तो दोस्तों आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा एक खुशखबरी आ चुकी है कि DRDO में Lab technician की vaccancy निकल चुकी है। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही देख रहे हैं। यहाँ पे जो देख रहे हैं DRDO के वेबसाइट है और यहाँ पे काफ़ी सारे डिपार्टमेंट में vaccancy निकली है, जिसमें से एक ये है कि लैब टेक्नीशियन के लिए भी vaccancy निकली हुई है। तो ये DRDO का vaccancy देख, ये वेबसाइट आप देख सकते हो। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करोगे तो आप देखोगे ये तीन तारीख को, यानी कि तीन सितंबर को इसका online opening application form open होने वाला है दस बजे से, और ये ट्वेंटी थ्री सितंबर को शाम के पाँच बजे तक ये चालू रहेगा। तो उस बीच में आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन भर सकते हो और भरने के बाद से आप लोग अगर नीचे यहाँ पे जाओगे जो सेक्शन है तो देख सकते हो इसके लिए जो सिक्स लेवल पे जो मैट्रिक्स है वो पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख चौबीस हज़ार तक सैलरी है इसमें। तो मतलब बहुत ही अच्छा खासा भारी भरकम सैलरी इसमें मिलने वाला है आप लोगों को, अगर यहाँ पे आपका सिलेक्शन हो जाता है तो। और जो एज लिमिटेशन है दोस्तों वो यहाँ पे आप देख सकते हो अठारह से लेके अट्ठाईस साल तक जो कैंडिडेट है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि candidate must be must be between eighteen to twenty eight year of age. ये कब से होगा? ये S C S T O B T O B C N C L E S M या जितने भी कास्ट आते हैं इन सब में यही सारी चीज़ें किया गया है। और उनका जो एज पीरियड जो, जो, जो काउंट किया जाएगा वो एक एक अन्य एक उन्नीस सौ अस्सी से लेके इकतीस बारह नाइनटीन एटी नाइन जो गवर्नमेंट का जो रूल है उसके आधार पे ये लोग करने वाले हैं। तो अगर आप लोग हैं अठारह से लेके अट्ठाईस तारीख के एज में, तो अट्ठाईस के एज में तो आप लोग वहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हो। नीचे आप यहाँ पर जो भी इनके रिक्वायरमेंट वगैरह जो दिया हुआ है देख सकते हैं आप, बैचलर डिग्री साइंस और डिप्लोमा में, या अगर कोई इंजीनियर है या टेक्नोलॉजी है कंप्यूटर साइंस से अगर कोई किया हुआ है तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकता है। अगर कोई M S C, B tech, B Ed, B या पी एच डी भी अगर किया हुआ है तो इसमें वो कर सकते हैं। तो अगर चलिए हम नीचे यहाँ पर चल कर देखते हैं। जैसे देख सकते हैं एग्रीकल्चर में निकला हुआ है, दस सीटें टोटल निकले निकला है। ऑटोमोबाइल इंजीनियर में पंद्रह सीटें निकला हुआ है। वैसे ही यहाँ पे जब आप नीचे स्क्रॉल करके आप आओगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी, जो कोड नंबर है जीरो वन वन सेवन पे आप देखोगे, जिसके लिए बीएससी डिग्री अगर मेडिकल टेक्नोलॉजी से अगर किया हुआ है तो, या टेन प्लस टू करने के बाद से अगर एमएलटी का कोर्स अगर किया है, मिनिमम टू ईयर डिप्लोमा अगर किया हुआ है तो वह अप्लाई इसमें कर सकता है। और साथ ही साथ वो जो डिप्लोमा किया हुआ है वो या तो सेंट्रल गवर्नमेंट से अटैच हो या जो स्टेट गवर्नमेंट है अगर वहाँ से अगर अटैच हुआ है तो वहाँ से आप कर सकते हो। और एक साल का आपका कम से कम एक्सपीरियंस चाहिए। तो देख सकते हैं इसमें टोटल सोलह सीट निकला हुआ है S C S T O B C और सब में मिला के। तो आप यहाँ पे पता कर सकते हो कौन कौन से में कितना कितना सीट निकला हुआ है। तो ये सारी चीज़ें जब आप अप्लाई कर दोगे तो अप्लाई करने के बाद से आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे भी पेरोल दिया हुआ है, यानी कि उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेके तिरसठ हज़ार दो सौ तक जो Lab technician है उनका ये सैलरी स्टार्टअप होने वाला है, उनका ये सैलरी होने वाला है, ठीक है। तो आप लोग जल्दी से जल्दी जाके वहाँ पर अप्लाई कर देना जैसे ही आपको ये वीडियो देखने को मिलता है उसके बाद से। बाकी आप नीचे यहाँ पे और स्क्रॉल करके आओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे कोड ऑफ पोजीशन स्टेशन जो दिया हुआ है, जैसे अगर आप आगरा से हैं तो ए वन होगा, अहमदाबाद से हैं तो ए टू होगा, अम्बरनाथ से हैं तो ए थ्री होगा। सेम उसी तरह से आप लोग देख सकते हो, अगर कोई पूना से है तो पी वन हो जाएगा, या अगर कोई कानपुर से है तो के वन हो जाएगा। ये आपका पोस्टल कोड है, यानी कि जब पोस्टल कोड आपको वहाँ पर भरने को मिलेगा तो आपको ये अपना जो आपका जो सिटी है, जो स्टेट है, वो आपको यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। तो ये ये कोड वहाँ पे डाल सकते हो आप, और उसके बाद से डालने के बाद से ये अप्लाई कर सकते हो। फिर उसके बाद से यहाँ पे नीचे आओगे तो कुछ एलिजिबल क्राइटेरिया जो यहाँ पे दिया हुआ है कि अगर आप इंडियन हो या आपका जो भी क्वालिफाई जो भी सर्टिफिकेट है वो ओरिजिनल होना चाहिए, डुप्लीकेट आप उसमें नहीं लगा सकते हो। ये सारी चीज़ें, क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट की vaccancy है तो इसमें सारी चीज़ें जांच होता है। अगर आप गलत सर्टिफिकेट अगर लगाते हो और पकड़े जाते हो तो आपको इसमें जेल भी होने की संभावना होती है। तो आप लोग ये सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हो जाके वेबसाइट पे। मैं इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, वहाँ से जाके भी आप ये डाउनलोड करके देख सकते हो। या तीन तारीख को, जैसे कि यहाँ पे डेट दिया हुआ है, ऑनलाइन एप्लीकेशन का फॉर्म चालू होने वाला है, वो लिंक मैं आपको शेयर कर दूंगा अपने चैनल के माध्यम से, आप लोग वहाँ से जाके अप्लाई कर सकते हो। और जो भी अगर सक्षम है इसमें तो ज़रूर अप्लाई करना, अच्छी खासी सैलरी मिलने वाली है। तो यहाँ पे अगर आपका सिलेक्शन होता है तो ये आपके लिए बहुत ही बेटर हो सकता है।